नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल फैक्टमास्टर पर दोस्तों बहुत ही इंपोर्टेंट सवाल गडित पैड़ागोजी से संबंधित इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाले हैं साथी साथ बहुत सारी चीज़े आपकी क्लियर हो जाएंगी और आप उस कांसेप्ट को समझ पाएंगे जिससे पैड़ागोजी के प्रस्न जो है आसानी से हल किये जा सकते हैं तो चलिए प्रस्न सीरीज शुरू करते हैं उससे पहले ये चैनल पर हेली बार आप आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल न भूलिएगा साथी साथ जिन प्रस्नों के उत्तर आपको आते हैं उनको आप करμέंट बाक्स में बताते हुए चलेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों पहला प्रस्न आपकी स्क्रीन पे है गडित सार संग्रा के लेखक कौन है आरेभट, भासकराचारे, महावीराचारे या ब्रहमगुप्त गडित सार संग्रा के लेखक कौन है तो दोस्तों उमीद है आपने जो है इसका आंसर दे दिया होगा तो इसके जो गडित सारसंग्रा के जो लेखक हैं वो हैं महावीरा चार्रे अगला प्रस्न बहुत ही महत्वपूर प्रस्न है और जो गडित की जो पेड़ागोजी होती है उसमें जो है कई प्रकार के ऐसे प्रस्न आ जाते है जिसमें परिभासा दी रहती है कि ये कत्थन किसका है एसे भी एक दो नमबर के प्रस्न मेट्स पेड़ागोजी में जरूर आते हैं आप देख सकते हैं सिच्छग उपकरोणों के माध्यम से सिच्छड को इस्थाई एबं रोचक बना देते हैं यहां कथन किसका है आपके आपसन है रस्क नन वंसिधर मेकन तथा रॉबर्ट्स दोस्तों आंसार दीजिए दोस्तों यह जो परिवासा दीए यह दीए मेकन तथा रॉबर्ट्स ने सिच्छक उपकरोणों के माध्यम से सिच्छड को इस्थाईवा रोचक बना देते हैं यह जो परिवासा दीए वो मेकन तथा रॉबर्ट्स ने दीए दोस्तों अंगला जो प्रस्ण है वो है गडित सिच्छड की स्वयम सिध्ध विदी में काउन सी विदी सम्मिलीत नहीं है यहाँ पे जो मैट्स पेड़ागोजी होती है वहाँ पे आपको ध्यान रखना है नहीं सब्द का प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है किसी भी प्रस्ण में तो आपको याद रखना है कि नहीं सब्द को यदि आप देखेंगे तो निश्चित रूप से प्रस्ण सही कर पाएंगे गडित सिचड की स्वयम सिध्धी विदी में से कौन सी विदी सम्मिलित नहीं है तो आपके आफसन है यूकलीड विद गैर यूकलीड विद अनुवानसिक विदी आपचारिक स्वयम सिध्धी विदी तो दोस्तों इसका जो राइट अंसर है वो है अनुवानसिक विदी यानि जो अनुवानसिक विदी है वो गडित सिछड की स्वयम सिध्य विदी में विदी से सम्मिलित नहीं है बाकी जितनी विदियां है युक्लेट गहर युक्लेट अफचारिक स्वाइम से दुविद ये सम्मिलित हैं नेक्स्ट कुश्चन दोस्तों ये जो प्रसन है ये कई बार रिपीट होता है कि पाई क्या है बहुत बार रिपीट होता है कि पाई है एक बिसम्मिन एक सम्मिन एक अभाजी संख्या एक अपरिमे संख्या तो दोस्तों यहाँ पर पाई जो है वो एक अपरिमे संख्या है दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाय हुआ है मैं पेड़ागोजी का उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रसन है उसको जरूर देखा आप लोग देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा तो पाई यह है एक अपरिमे संख्या है फिर दोस्तों अगला प्रसना यह भी बहुत ही महतपूर है यह भी एकसर पूछा जाता है सबसे छोटी अबाजी संख्या कौन सी है सुन एक दो यह तीन तो सबसे छोटी अबाजी संख्या की बात करने तो दोस्तों आप लोग बताएं कमेंड बाक्स में कौन सी है तो दोस्तों सबसे जो छोटी जो अबाजी संख्या है वो दो है इसमें बिल्कुल कन्फ्यूज मत होईएगा सबसे छोटी अबाजी संख्या दो है और दोस्तों जो अगला प्रस्न है इस तरीके के प्रस्न आपको जो है सीटेट के एक्जाम में अकसर देखने को मिल जाते है प्रस्न को बहुत सही तरीके से आपको पढ़ना होता है और उसको समझना होता है साथी साथ उसका आंसर निकालना होता है तो इस प्रस्वन को देख लिए गडित में तुर्टियों की एक महतपूर भूमिका है यानि आप गडित जब लगाते हैं तो उसमें स्वाभाविक रूप से तुर्टियां हो जाती है या कथन क्या सिद्ध करता है तो आप लोग देखिए गलत क्योंकि गडित में तुर्टियों का कोई स्थान नहीं पहला आपसन दूसरा आपसन है गलत क्योंकि तुर्टियां लापरवाही दरसाती है तीसरा आपसन सही क्योंकि ये बोध कराती है कि बच्चे गडित की और धारणा की किस प्रकार रचना करते हैं चौता अपसन आपका है शही क्योंकि ये विद्यार्थियों को उनके प्राप तांकों के विशय में फीड़एक देती है तो दोस्तों जब भी आप सीटेट का पेपर हल कर रहे हूं तो उसमें आपको दो अपसन जो है नजदीकी लगते हैं अब इस प्रसन में आप लोग दे सही है तो यहां पर पहला अपसन गलत होता है गलत क्योंकि तुर्टियों का कोई स्थान नहीं ऐसा नहीं है गडित में तुर्टियों का स्थान होता है क्योंकि तुर्टियों ला परवाही दरसाती ऐसा भी नहीं तुर्टियां होती है अभ्यास की कमी से अब देखिए तीस प्षैर्तियों को उनके प्रापतांगों के विसई में फीड़ग देती है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए, यह प्रसंद जो 3 नंबर का है, यह ज्यादा सही है तो ज्यादा सही है, उसको आपको टिक करना, क्योंकि सही ये बहुत कराती हैं बच्चे की गड़ित की अधारना किस प्रकार की रेचना करते हैं तो दोस्तों नंबर तीन यहाँ पे सही है क्योंकि तुरूटियां जो हैं वो जैसे जैसे अभ्यास बढ़ता जाता है वैसे तुरूटियों की संभाना काम होती जाती है चलिए अगले प्रस्ण की तरफ चलते है अगला प्रस्ण आपकी स्क्रीन पर है दोस्तो प्रात्मिक इस्तर पर गड़ित की पहलियां मदद करती है यानि प्रात्मिक इस्तर पर जो पहलियां देए रहती हैं बच्चों को किस प्रकार मदद करती है अब देखिए पहला आफ्षन है कच्छा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थियों को पहचानने में विद्यार्थियों को मनोरंजन प्रदान करने में समस्या सुलजाने के कौसलों को परखने में या समस्या सुलजाने के कौसलों को पर प्रोसाहित करने में तो दोस्तों जो पहलिया होती है जिनकी मदद से बच्चे जो है गड़ित के जो सवाल होते हैं वो सुल्जा लेते हैं तो इन में से कौन सा आपसन ज्यादा आपको सही लगता है तो दोस्तों बताएं तो दोस्तों इसका आपसन सही होता है आपसन नमबर फोर है अगला प्रसन आपकी स्क्रीन पे है गड़ती ये संचारण उलेक करता है अपसन वन गड़ती ये विचारों को समाहित और संगठित करने की छमता नमबर दो समस्याओं को सुल्जाने की छमता नमबर तीन गड़त प्रसनोत्री में भाग लेने का काउसल गड़त के कच्छा कच्छ में बोलने की छमता यानि की गड़ती जो संचारण है वो किस प्रकार से होता है आपको बताना है तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है आंसर नमबर वन यानि जो गड़त के विचार होता है जिस हिसाब से जो है गडित चलती है धीरे-धीरे step by step उनको समाहित और संगठित करने की जो छमता होती है वो गड़ती है संचारड कहलाती है तो इसका जो अफसन सही होता है वन दोस्तों अगला प्रसनाप की स्क्रीन पे है ऐसे प्रसनाप को सीटेट में देखने को मिल याए प्रात्मिक इस्तर पर गड़त की पाठिपुस्तकों की सबसे अधिक महत्वड बुसे विसेस्ता निमलेक्षित में से कौन सी है यह जो प्रात्मिक इस्तर पर जो पाठिपुस्तक चलती है गड़त की उसकी जो सबसे अधिक महत्वड बिसेस्ता है वो कौन सी है आपके संकल्पनाओं का उचतरक अच्छाओं में संबंद जोड़ा जाना चाहिए, संकल्पनाओं से जटिल से सरन रूप में प्रदर्सित किया जाना चाहिए, संकल्पनाओं को पोड़तया स्रेडी बद्ध में प्रस्तुत किया जाना चाहिए, संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त प्रस्तुत किया जाना चाहिए तो दोस्तों यहां पर बात हो रही है प्रात्मिक इस्तर की अब आप देख सकते हैं कि यह आपसन लगबग सभी सेम लग रहे हैं और संकल्पनाओं सब्द का प्रयोग सम्मे किया गया है लेकिन पहला आपसन यदि आप देखेंगे तो उसमें पाएंगे कि प्रात्मिक इस्तर को गच्छाँ से कैसे जोड़ सकते हो निकि यह अपसन गलत है और जटिल से सरल् आप स्रेडिवत तरीके से आप बूड पर लिखके या बता रहे हो फिर भी यह प्रात्मिक इस्तर के बालको को जो है समझ में नहीं आएगा तो यह option भी गलत है option 4 सही होता है संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए यानि पहले आप उनको लिखके बता दो और फिर जो है आप उनको धार देके बताओगे तब वह सोचेंगे उनके जो दिमाग में इमेजिनेशन बनेगा यह नहीं जो अमूर्त रूप बनेगा तो इस प्रकार से तो इसका option सही होता है option number 4 तो दोस्तों जो seated में questions आते हैं पेड़ागोजी से सम्बंदित वो इसी प्रकार से होते हैं बस आपको थोड़ा सा ध्यान से question को पढ़ना होता है और उसी question को जो है बिकल्पों से जोड़ना होता है तो निश्चित रूप से यदि आप ऐसा कर पाए तो पेड़ागोजी के कोई भी प्रसनाप के गलत नहीं होंगे दोस्तों अगला प्रसनाप की स्क्रीन पर है मनुस्य के जीवन की गतविधियों में गडित का सरबादिक उपियोग होता है कौन सी ऐसी गतविधियां है जैसे सांस्कृतिक, मनोबैग्यानिक, सामाजिक और आर्थिक किन चीजों में गडित का प्रयोग अपने जीवनें सरबादिक करता है तो दोस्तों आपके आपसन चार है जल्ली से आपसन आंसर दे दिजिए मनुसिक जीवन की गतविधियों में गडित का सरबादिक उपियोग होता है तो दोस्तों निश्चित रूप से आपसन सी सही है यानि की सामाजिक जो मनुसिक की सामाजिक जो गडित का उपियोग होता है वो सामाजिक गतविधियों में सरबादिक होता है तो दोस्तों उमी ने दिया आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो निश्चीत रूप से ऐसे वीडियो अब आते रहेंगे थैंक यू